तो फ्रेंड्स ये है हमारा RCF का ओरिजिनल 2100 वाट का active top, जो RCF ने हाल ही में न्यू लॉन्च की गई सीरीज में से है। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं RCF का एन एक्स नौ सौ पिचासी ए, जो 2100 वाट के आर एम एस पावर का एक टॉप है। तो फ्रेंड्स ये हमारा थ्री वे टॉप है, यानी बेस रिफ्लेक्सिव टॉप है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इस टॉप का करने वाले रिव्यू, इसकी प्राइस डिटेल के बारे में जानेंगे, इस टॉप की फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, इस टॉप के अंदर कौन सी एम्पलीफायर है, कौन से स्पीकर है और इसका मैन हम यूज कहाँ ले सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा RCF का थ्री वे रिफ्लेक्सिव वाला बेस वाला टॉप है, जो यहाँ पर आप देख सकते हो, जो RCF हाल ही में न्यू लॉन्च किया गया है। इसके अंदर फ्रेंड्स लो, मिड और हाई के लिए अलग अलग लगे हुए हैं।
यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा टॉप कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है। इस टॉप के विदाउट ग्रिल की बात करें तो फ्रेंड्स ये हमारा थ्री वे रिफ्लेक्सिव बेस वाला टॉप जो रहने वाला है, यानी इस टॉप के अंदर आपको लो, मिड और हाई फ्रीक्वेंसी के लिए तीनों अलग-अलग स्पीकर और ट्विटर वो यूज किए गए हैं। यहाँ पर लो फ्रीक्वेंसी के लिए 15 इंच का एक वूफर यूज किया गया है जो 1400 वाट आरएमएस पावर का रहने वाला है। मिड फ्रीक्वेंसी के लिए इसके अंदर आपको बुलेट हाइज मिल जाती है जो 500 वाट आरएमएस पावर की रहती है और हाई फ्रीक्वेंसी के लिए यहाँ पर आपको ट्विटर देखने को मिल जाता है जो 200 वाट आरएमएस पावर का रहता है। अब फ्रेंड्स हमारे इस टॉप के स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो इसका मॉडल एन एक्स नौ सौ पिचासी ए रहने वाला है। पावर इसका 2100 वाट आरएमएस पावर का मिल जाता है। एल एफ ड्राइव के लिए 15 इंची का एक स्पीकर यूज किया गया है 1400 वाट का। मिड फ्रीक्वेंसी के लिए इसके अंदर 8 इंची का एक 500 वाट का ट्विटर यूज किया गया है। हाई फ्रीक्वेंसी के लिए 200 वाट का ट्विटर यूज किया गया है। एसपीएल इसका एक सौ अड़तीस टीबी का मिल जाता है। 2100 वाट की क्लास डी की इसके अंदर एम्पलीफायर इंस्टॉल की गई है। तो फ्रेंड्स ये है हमारे इस टॉप की स्पेसिफिकेशन। तो फ्रेंड्स हमारे इस टॉप का बैक पैनल हमको कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है। इसके अंदर क्लास डी की एम्पलीफायर इंस्टॉल की गई है जो यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर इसका ऑन ऑफ का स्विच प्लस यहाँ पर आपको कनेक्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पर आप कनेक्शन के लिए एक्सएलआर प्लस जैक ले सकते हो। इस टॉप के स्पीकर की बात करें तो इसके अंदर फ्रेंड्स RCF के लो, मिड और हाई फ्रीक्वेंसी के लिए स्पीकर और एचएफ यूज किए गए हैं। 1400 वाट का लो फ्रीक्वेंसी का है और 500 वाट का मिड फ्रीक्वेंसी का यहाँ पर बुलेट टॉप मिल जाता है और 200 वाट का में हाई फ्रीक्वेंसी का ट्विटर देखने को मिल जाता है जो RCF की तरफ से रहने वाला है। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा टॉप और इसके अंदर क्लास डी की एम्पलीफायर भी इंस्टॉल की गई है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं हमारे इस टॉप का मेन यूज कहाँ करें और इस टॉप के साथ लो फ्रिक्वेंसी के लिए कौन सा वूफर हम यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस टॉप का हम मेन यूज लाइव और डीजे दोनों के लिए ले सकते हैं। इस टॉप के साथ आप लो फ्रिक्वेंसी के लिए इसका सीरीज का ही न्यू बेस जो आठ हज़ार आठ एस यू बी वाला रहने वाला है, जो चौवालीस वाट का बेस है वो यहाँ पर आप ले सकते हो और इस टॉप के साथ लो फ्रिक्वेंसी के लिए चला सकते हो। और उसका भी मैंने वीडियो फ्रेंड्स पहले ही चैनल पर डाल दिया है, जो जाकर आप देख सकते हो। अब फ्रेंड्स बात करते हैं हमारे इस टॉप के प्राइस की। तो प्राइस मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रहा हूँ, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।